दस दिन पहले कोरोना मुक्त हुए भीलवाडा में रविवार को एक बार फिर कोरोना पोजिटिव सामने आया है। प्रशासन ने जहां सक्त रुक अपनाया है वहीं एक और कोरोना संक्रमन से ठीक होने वाला अस्पताल से डिस्चार्ज किया गया। जिले के रायला कस्बे की मैना तेली की तीसरी रिपोर्ट निगेटिव आने पर उसे फूल देकर अस्पताल से घर बेजा गया। इस मौके पर अस्पताल अधिक शक डॉक्टर अरुन गोड ने कहा कि हम मैना को वाइरस फ्री होने पर डिस्चार्ज कर रहे हैं। इसके सील लगाकर होम आईसोलेशन में रखा जाएगा। इसके साथ ही एक कोरोना पोजेटिव मरीज भी मिला है। जिसे आईसोलेशन वाड में भरती किया गया है। गोड ने यहे भी कहा कि 900 से अधिक सेंपल की रिपोर्ट आना भी बाकी है। मेडिकल कोलेश के प्रिंसिपल डॉक्टर राजन नंदा ने कहा कि कोरोना पोजेटिव मरीज जोदपूर में कार्य करता था। इसकी डिटेल हिस्ट्री का पता लगाया जा रहा है कि यह किनकिन के संपर्क में आया है। कि में काम करता है किसी हैंडी क्राफ फैक्टरी के अंदर और सुद्र चाहर को बिर्वडर में आया था क्योंकि यह बाद से पेशेंट आया हुआ था इसका सेंपल लिया गया है कल लेक राइट में जब हमारे पास रिपोर्ट है जैपूर से तो इनका सेंपल पॉजितिव उच्बा करेंड़ से तीम लेकर हमारी जो आसलेशन वाले से में चोक अंडर से टीम जाती हैं को गर से लेया लेया हैं और उनकी पूरी रिपोर्टनिंग और टेस्टिंग यहां हो रही है डिटेल हिस्ति भी इनकी आजाएगी किसकर किससे कंटक्ट है किसके नहीं है आज हमने मेना तेली जो हमारे यां भरती थी उनका आज 14 दिन पे जो सेंपल आता है वो नेगेटिव आने पे तीन सेंपल लगतार नेगेटिव होने पे वो आज वायरस फ्री हो गई है और आज हम उने डिश्चार्ज कर रहे हैं इनको हम 14 डेज होम आइसोलेशन की सील लगा के फ्री क्या है आज एक पॉजिटिव पेशेट और आया है वो जोदपूर का है और उसका सेंपल वो 14 डारिक को वहां से आया है और उनका पुलिस ने हमारी उनको बॉर्डर पे पकड़ लिया था जब वो एंटर होए तो उनको लाकियां सेंपल कराया और सेंपल करने के बाद वो उनकी पत्नी और उनका इक पतिजा उसको होम आईसोलेट कर दिया गया था उसका सेंपल पॉजिटिव आने पर उसे आज हमने हमारा आईसोलेशन गया